आज के वीडियो में मैं आपको बहुत ही आसान तरीका बताने वाली हूँ किसी भी पुराने घड़े या मटकी को डेकोरेट करने का। बहुत ही कम टाइम में, बहुत ही कम सामान में आप उसे डेकोरेट कर सकते हैं। ये मेरे पास एक आ, मटकी है जो मैंने पहले डेकोरेट करी थी और इसका कलर वगैरह थोड़ा सा हट गया है, तो मैं आपको इसी को डेकोरेट करके बता रही हूँ दूसरा तरीके से आप इसे कैसे डेकोरेट कर सकते हैं। तो ये देखिए, नीचे की तरफ हमने ग्लू लगाया है और इसके बाद हमने रस्सी ली है। रस्सी को हम इस तरह से चिपका रहे हैं। ये देख सकते हैं, इस तरह से गोलाई में हमने रस्सी को चिपकाना है और हम इसे रस्सी से कवर करेंगे। ये सुतली है, जूट की रस्सी। आपके पास कोई भी रस्सी है आप उसे ले सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से ग्लू लगाते जाना है और इसे चिपकाते जाना है। एक दो लेयर ऐसे ही लगाने के बाद आप बीच बीच में ग्लू ज़रूर लगाएं, अदरवाइज़ जो रस्सी है वो ठीक से चिपकेगी नहीं, बाद में निकल सकती है, इसलिए ठीक से आपने ग्लू लगाना है। आप यहाँ पर फेविकॉल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, कोई भी ग्लू ले सकते हैं। मैं ग्लू गन का यूज कर रही हूँ। आपके पास कोई भी घड़ा है आप उसे इस तरह से सजा सकते हैं। हम इसे बीच में से छोड़ते हुए दोनों तरफ से रस्सी लपेटेंगे। तो ये देखिए, नीचे मैंने रस्सी लपेट दी थी और उसके बाद मैंने ऊपर से रस्सी लपेटना स्टार्ट किया है और इस तरह से ग्लू लगा करके चिपका रही हूँ मैं। पूरी लाइनों में आपने इस तरह से ग्लू लगाना है और इस तरह से रस्सी को चिपकाना है इसके चारों तरफ। तो हमने ऊपर और नीचे के हिस्से को कवर किया है, सेंटर का हिस्सा हमने छोड़ दिया है। अगर आपके पास कोई ऐसी मटकी है जो कि बहुत ज़्यादा ख़राब हो तो आप सेंटर से उसे कलर कर लें। मैंने यहाँ पर ऑलरेडी कलर की हुई मटकी ली है, ये देखिए। तो मैं एक फ्लावर पॉट की तरह से इसे यूज करती थी और इसका जो कलर है फेड हो गया था, तो मैंने सोचा इसे फेंकने से अच्छा है इसे हम किसी और तरह से डेकोरेट करते हैं। तो ये तरीका मैं आपको बता रही हूँ। यहाँ पर मैंने इसे लपेट लिया है पूरी तरह से दोनों साइडों में। अब हम लेस का इस्तेमाल कर रहे हैं। जूट की रस्सी के साथ लेस का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा लगेगा। तो मैंने यहाँ पर एक लेस ली है। लेस आपकी हाफ इंच से ज़्यादा चौड़ी नहीं होनी चाहिए, अदरवाइज़ गोल सरफेस पर चिपकाने में मुश्किल होगी। तो आपके पास कोई भी इस तरह की लेस पड़ी है जो कि ज़्यादा चौड़ी ना हो, आप उसे ले सकते हैं। और ये देखिए, इसको हमने यहाँ पर चिपका दिया है और जो दूसरा लेयर हमने लगाया था इसमें रस्सी का, वहाँ पर भी हम एक और लेयर चिपका रहे हैं लेस की, इस तरह से। और ये देखिए, सेंटर का जो पीस छूटा हुआ है ब्लू कलर में, वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है। तो इस तरह से हम इसे चिपका सकते हैं।
देखिए हमने एक पीस और चिपका दिया इसके ऊपर और एक पीस हम लास्ट में चिपकाएंगे ऊपर की तरफ। ये देखिए अब इसकी नेक पर भी लगाते हैं ग्लू और एक लेस का पीस हम यहाँ पर भी चिपका देंगे और बस इस तरह से बहुत ही सिंपल तरीके से इसका डेकोरेशन कंप्लीट हो जाएगा। इसे और ज़्यादा डेकोरेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये इतने में बहुत ज़्यादा सुंदर लग रही है। और ये कट कर देते हैं इसको, ऊपर का पार्ट भी हमारा रेडी हो गया है और ये हमारा वास बनकर तैयार हो गया है। आपको चारों तरफ से दिखा देती हूँ ये किस तरह से सुंदर दिखाई दे रहा है। ये देखिए, इसमें आप आर्टिफिशियल फ्लावर्स लगा सकते हैं। कोई आपके पास छोटा पॉट है जिसमें कोई छोटा प्लांट लगाया है, रियल प्लांट आपने लगाया हुआ है, उसे आप इसके अंदर रख सकते हैं और अपने घर के किसी भी कॉर्नर को डेकोरेट कर सकते हैं। तो आप इसे किसी भी तरह के फ्लावर पॉट की तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। ये था आज का वीडियो, पसंद आया तो लाइक करें। Thanks for watching.